बक्ति जदू माताओं बेनू साधर जैसी ग्रश्न हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर्मिंद शास्त्री आज हम आप सभी को वट सावित्री पूर्णीमा की दव्य और ज्यानमई कता सुनाने जा रहे हैं इस कता को अंत तक सुनिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजेगा तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को वट सावित्री पूर्णीमा जैस्ट पूर्णीमा की बहुत बहुत शुपकाम नए और बधाईया भगवान स्रीहरी लक्षमी ना का वरत किया जाता है तथा इस दिन वट वरक्ष की पूजा अर्चना करके अपने पती की लंबी आयू की कामना की जाती है जैसा कि इस वरत और नाम तथा कथा से ही ग्यात होता है कि यहाँ पर्व प्रतीक परिशिती में अपने जीवन साथी का साथ देने का संदेश देता इसे ग्यात होता है कि पतिवरता इस्त्री में इतनी शक्ती होती है कि वह यम्राज से भी अपने पती के प्राण वापस ला सकती है वही सास्सुर की सेवा और पत्नी धर्म की सीख भी इसी महापर्वसे प्राप्त होती है इस दिन सोभाग्यवती इस्थियान अपने पती की लंबी आयू, उत्तम स्वास्त और उन्नती तथा प्रदती एवं संतान प्राप्ती के लिए वट सावित्री पूर्णिमा का व्रत रखती है भार्ती पंचांग के अनुसार वत सावित्री पुर्णिमा की पुजा और व्रत इस वार 21 जून 2024 शुकुरवार के दिन ही रखा जाएगा जोतिष शास्त्र के अनुसार इस वर्ष 21 जून 2024 शुकृवार के दिन ही जैस्ट महा के शुक्लबक्ष की पुर्णिमातिथी रहेगी क्योंकि पुर्णिमातिथी का आरंब 21 जून 2024 दिन शुकृवार को सुबा 7 बज खर के 32 मिनिट से हो रहा है जो कि 22 जून 2024 शनीवार को सुबह 6 बज करके 37 मिनिट तक पूर्णीमा तिथी समाप्त हो जाएगी अतह चंद्रोदय व्यापिनी रात्री व्यापिनी पूर्णीमा तिथी जो रहेगी वो 21 जून 2024 शुक्रवार के दिन ही रहेगी इसी दिन वट सावित्री पूर्णीमा का अवरत रखा जाएगा और वट सावित्री पूर्णीमा का पूजन अर्चन करना अति उत्तम रहेगा यदि आप प्रत्येक महा की पूर्णीमा का अवरत रखते हैं या सत्यवरत पूर्णीमा का अवरत रखते हैं तो आपको ये सभी पूर्णिमा संबंदी कार्य 21 जुन 2024 शुक्रवार के दिन ही करना चाहिए वट सावित्री पूर्णिमा का जो पूजन है वो प्राताकाल की वैला में किया जाता है इसलिए प्राताकाल के समय आप सारी पूजन की तयारियां कर ले और किसी वट वरक्ष के समीब जाकर के वट वरक्ष का पूजन अर्चन करना चाहिए इस विधान में इस वरत में जो पूजा की सामगरी लगती है उसमें सावित्री और सत्यवान की मूर्ती लगती है या चित्र लगता है कच्चा सूत इसमें लगता है बास का पंखा लाल रंग का जो कलावा होता है जिसे मोली रक्षा सूत्र या नारा भी कहा जाता है तथा बरगत का फल दोब दीप नवेद्य मिट्टी का दीपक घी और इसमें फल विशे सूप से आम के फल लीची और अन्य फल का उपयोग किया जाता है सत्यवान सावित्री की मूर्ती प्राया बाजार में भी मिल जाती है और यदि नहीं मिले तो सत्यवान सावित्री के चित्र भी आप यहां पर लगा सकते है वैसे तो सत्यवान सावित्री की कपड़े की मूर्ती भी बनाई जाती है बास का पंका, लाल धागा, दूप, मिट्टी का दीपक, गी, फल, फूल और सभी प्रकार की पूजन सामगरी एकत्रित कर ले और कपड़ा लगभग सभा मीटर लगेगा सिंदूर, रोली, अक्षत, अभिर गुलाल, पुष्प, इत्र, सुपारी, पान, नारियल और दूर्वा, तथा अन्य पूजन सामगरी, सोभागी की सामगरी, कुछ दक्षिना, नारियल, पुडिया और भिंगवे हुए चने या चने की डाल, इस्टील या कांसे के बरतन, थाली, मिठाई, घर में बना हुआ, कुछ भी मिठाई या पकवान, जल से भरा हुआ कलश, आदी वस्तू का उप्योग किया जाता है, और वट वरक्ष के समीब जा करके, सबसे पहले वहां की सफाई करे, और वट वरक्ष के सामन बेट करके, सत्यवान सावित्री की मूर्ती की स्थापना करे, वट सावित्री वरत में, वट याने बरगत के वरक्ष के सांसान, सत्यवान सावित्री और यमराच की भी पूजा की जाती है, ऐसा माना जाता है कि वट वरक्ष में, ब्रह्मा, विष्णु और महेश, तीनों देवताओं का वास होता है अटवरक्ष के याने बढ़ के पेड़ के या वटवरक्ष के समीब बेट करके पूजा करने से सभी मनों कामनाई पूर्ण होती है वट सावित्री व्रत के दिन सुहागिन इस्तिनियों को प्राता काल उटकर के इस्तनान करना चाहिए इसके बाद रेट से भरी एक बास की टोकरी ले उसमें ब्रह्मदेव की मूर्ती के साथ साथ सावित्री की मूर्ती भी इस्थापित करे इसी प्रकार दूसरी टोकरी में सत्यवान और सावित्री की मूर्तियां इस्थापित करे दोनों टोकरियों को वट के व्रक्ष के याने बढ़ के पेड के नीचे रखे और ब्रह्मदेव और सावित्री की मूर्तियों की पुजा करे उसके बाद सत्यवान और सावित्री की मूर्तियों की पुजा करे और वटवरक्ष को जल सिंचन करे जल अरपन करे वटवरक्ष की पुजा है तो जल फूल रोली याने रक्षा सूत्र जिस से अभिशेक करें उसके बाद सावित्री को अर्ग प्रदान करना चाहिए अर्ग प्रदान करते समय इस मंत्र का स्रवन करना चाहिए या इस मंत्र का उच्चारन करना चाहिए इसके बाद ये जो श्लूक हम आपको बोल करके सुना रहे हैं इनके बाध्यम से बट वरक्ष का पूजन अर्चन करें आप भगवान नारेन के जो स्वरूपे उनका ध्यान करते हुए बट वरक्ष का पूजन करें ओम विष्णवे नवाहब इस महा मंतर से बट वरक्ष का पूजन अर्चन करना चाहिए पूजा में जल, मोली, रोली, कच्चा, सूथ, भिंगोय, हवा, चना, फूल, दूप, दीप, इत्यादी का उप्योग करें जल से वरक्ष को सीच करके उसके तने के चारो और कच्चा धागा लपेट करके तीन बार अत्वा यथा शक्ती पाँज बार, ग्यारा बार, इक्कीज बार, इक्क्याबन बार या एक सो आट बार बढ़ के पेड की परिक्रमा करें बढ़ के पत्तों के गहने पहन करके वर्ट सावित्री व्रत कथा का स्रवन करें, फिर बास के पंखे से सत्यवान और सावित्री को हवा करें, बरगत के पत्तों को अपने बालों में लगाएं, भिंगे हुए चनों का बायना निकाल करके, कुछ रुपे दक्षना रख करके सासू जी के चरण इसपर्स करके उनको प्रतान करे यदि सास वहाँ पर उपस्तित नहीं हो तो बाइना निकाल करके उन तक पहुँचाए या किसी ब्राम्मनी को दान करे वड तथा सावित्री की पूजा के पश्चात प्रतिदिन पान सिंदूर तथा कुंकुम से सोभाग्यवत्य इस्त्री के पूजन का भी विधान है यही सोभाग्य पिटारी के नाम से जानी जाती है सोभाग्यवत्य इस्त्रीयों का भी पूजन होता है कुछ महिलाएं इस वरत को अमावस्या को करती है वहीं कुछ महिलाएं पूर्णिमा को करती है सभी अपने अपने क्षेत्र के अनुसार पूजन का व्रत का विधान इसमें अपनाते हैं और अपने सामर्थ के अनुसार पूजा समापती के बाद ब्राह्मन देवता को वस्रदान, अन्यदान, दक्षनादान, फल आदीदान दिये जाते हैं और सभी वस्तुएं मास के पात्र में रख करके दान की जाती है घर में आकर पूजा वाले पंखे से अपने पती को हवा करे तथा उनका आशिरवात प्राप्त करे यदि आप व्रत धारन करते हैं तो इस संकल्प के माध्यम से आपको व्रत धारन करना चाहिए इस प्रकार इस व्रत का संकल्प इश संकल्प के माध्यम से धारन किया जाता है दिन में एक समय आप भोजन कर सकते हैं और एक समय फलाहार कर सकते हैं यदि आप चाहें तो शाम के समय भोजन करें लेकिन भोजन में मीठी वस्तू का उपयोग अवश्य करना चाहिए कुछ लोग इस दिन गुड के मीठे भजिये जने गुलगुले भी कहा जाता है वो बना करके उसको भोजन के रूप में उपयोग करते हैं कुछ भर्ट जन माताएं मेहने बढ़के पत्ते के जो फल होते हैं उनका भी उपयोग करते हैं अपनी अपनी शद्धा परंपरा या आस्था के नुसार इस व्रत को किया जाता है वर्ट सावित्री व्रत की जो कथा है वो हम आपको सुनाने जा रहे हैं बोलिये लक्षमी नारायन भगवान की जये यवराज भगवान की जये एक समय की बात है मद्र देश में अक्ष्वपती नाम के एक धर्मात्मा राजा थे उनके यहां कोई भी संतान नहीं थी राजा ने संतान हेतु यग्य करवाया कुछ समय बाद उन्हें एक कन्या की प्राप्ती हुई जिसका नाम उन्होंने सावित्री रखा विवाह योग जो होने पर सावित्री के लिए ड्युमत सेन के पुत्र सत्यवान को पती रूप में बरण किया सत्यवान वैसे तो राजा का पुत्र था लेकिन उनका राज पाट सब कुछ छीन गया था और अब बहुत दरिद्रता का जीवन जी रह थे उसके माता पिता की आँख की रोशनी भी चली गई थी सत्यवान जंगल से लखडियां काट कर लाता और उन्हें बेज करके जैसे तेसे अपने परिवार का और अपना गुजारा कर रहा था जब सावित्री और सत्यवान के विवाहा की बात चली तो नारद रिशी ने सावित्री के पिता राजा अश्वपती को बताया कि सत्यवान अलपायू है और विवाहा के एक वर्ष बाद ही उसकी मृत्यू हो जाएगी हलाकि राजा अश्वपती सत्यवान की गरीबी को देख करके पहले ही चिन्ति थे और सावित्री को समझाने की कोशिश करने लगे नारजी की बात उन्हें और भी चिन्ता में डालने लगी लेकिन सावित्री ने एक नहीं सुनी और अपने नरणाय पर वहाँ अडिक रही अन्तर तहा सावित्री और सत्यवान का विवह संपन्न हो गया सावित्री सास ससूर और पती की सेवा में लगी रही नारद मुनी ने सत्यवान की मरत्यू का जो दिन बताया था उसी दिन सावित्री भी सत्यवान के साथ जंगल में चली गई वन में सत्यवान लकडी काटने के लिए जैसे ही पेर पर चड़ने लगा उसके मस्तक में सिर में असहनी पीडा होने लगी कस्ट होने लगा, दर्द होने लगा और वह सावित्री की गोद में सिर रख करके लेड गया कुछ देर बाद उनके समक्ष अनेक दूतों के साथ स्वयम यमराज वहाँ पर उपस्तित हो गए जब यमराज सत्यवान की जीवात्मा को ले करके दक्षिन दिसा की ओर चलने लगे तो पतिवरता सावित्री भी उनके पीछे चलनी लगी और आगे जाकर के यमराज ने सावित्री से कहा कि हे पतिवरता नारी जहां तक मनुष्य साथ दे सकता था तुमने साथ दिया पती का साथ दिया अब तुम लोग जाओ इस पर सावित्री ने कहा कि जहां तक मेरे पती जाएंगे वहां तक मुझे जाना चाहिए यही सनातन सत्य है यम्राज सावित्री की वानी को सुनकर के प्रसन्न होए और उसे वर मांगने को कहा सावित्री ने कहा कि मेरे सास ससुर अंदे है उन्हें नेत्र जोती दे दीजिए यमराज ने तथास्तु कह करके उसे लोट जाने को कहा और आगे बढ़ने लगा कि तो सावित्री यमराज के पीछे चलती रही यम्राज ने प्रसन्न हो करके पुना सावित्री से वर मांगने को कहा सावित्री ने वर मांग करके कहा कि मेरे ससुर का खोया हुआ राज्य उन्हें वापस मिल जाए यम्राज ने तथास्तु कह करके पुना सावित्री को लोग जाने को कहा परंतु सावित्री उनके पीछे पीछे चलती रही अपने बात पर अचल रही वापस नहीं लोटी सावित्री की पती भक्ती को देख करके यमराज पिगल गए और उन्होंने सावित्री से एक और वर्दान माँगने को कहा तब सावीत्री ने वर्दान मागा कि मैं सत्यवान के सो पुत्रों की माँ बनना चाहती हूँ क्रपा करके आप मुझे या वर्दान दे दीए सावीत्री की पती भक्ती से प्रसन्न हो करके इस अंतिम वर्दान को देते हुए यमराज ने सत्यवान की जीवात्मा को पांशे मुक्त कर दिया और अद्रश्य हो गए सावित्री जब उसी वट व्रक्ष के पास आई तो उसने पाया की वट व्रक्ष के नीचे फड़े हुए सत्यवान के मृत शरीर में जीव का संचार हो रहा है कुछ देर में सत्यवान उठकर के बेड़ गया उधर सत्यवान के माता पिता की आँखे भी ठीक हो गई उनकी आँख की रोश्नी आ गई और उनका खोया हुआ राच पाट सब कुछ उन्हें प्राप्त हो गया अब सत्यवान के साथ सावित्री कुषल पूर्वक अपना जीवन यापन करने लगी सुखी रहने लगे पूरे परिवार में आनंद ही आनंद चा गया इस प्रकार जो कोई भी माताएं बेहने भक्त जन जेस्ट महा के शुक्ल पक्ष की पूरी मातिती का व्रत करते हैं इस दिन बट व्रक्ष का पूजन अर्चन करते हैं उनके घर परिवार में सुख शान्ती सम्रद्धी का वास होता है तथा उनके जीवन की सारी इच्छाएं सभी मनों कामनाएं अवश्य ही पूर्ण हो जाती है उन्हें धार्म, अर्थ, काम और अन्त समय में मोक्ष पद की प्राप्ती होती है बोलिए स्री लक्ष्मी नारायन भगवान की जै अच्चुतं केषवं, राम नारायनम, ख्रिष्ण दा मोधरं, वासु देवं हरे स्री धरं मादवं, गोपी का वल्लभं, स्री जानिकी नायकं, स्री राम चंतरम भजे जानिकी मनोहरं, सर्व लोक नायकं, स्री शंकरादी सेवितं, पुन्य नाम कीर्दनं Sri Rama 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 है नात नारायन वासुदेवा स्री कृष्न गोविंद हरे मुरारे है नात नारायन वासुदेवा है नात नारायन वासुदेवा है नात नारायन वासुदेवा बोलिये स्री लक्ष्मी नारायन भगवान की जै स्री वन दावन भिहारी लाल की जै यम राज भगवान की जये, धर्म राज भगवान की जये, धर्म की जये हो, धर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्यान हो, सनातन धर्म की जये हो, गोमाता की जये हो, नगर बस्ती की जये हो, आज के आनंद की जये हो, कल के आनंद की जये हो, परस वक्त जिनू मैं ताव भेनू आप यदी वट सावित्री पुर्णिमा के निमित कथा की दक्षना प्रदान करना चाते हैं अन्यदान देना चाते हैं फलदान देना चाते हैं वस्त्रदान देना चाते हैं गौवडान करना चाते हैं या सत्यनेरायन भगवान की पूजा अर्चना पूर्णिमा के दिन हमारे माध्यम से संपन्न करवाना चाते हैं। या कोई भी पूजा अनुस्ठान पूर्णिमा के दिन हमारे माध्यम से संपन्न करवाना चाते हैं। तो इसे तू नगत धन राशी हमारे गूगल पे, फोन पे, पेटियम नंबर, एकाउन नंबर के माध्यम से भेज करके वट सावित्री पुर्णीमा का संपुर्ण पुर्णिलाब आप प्राप्त कर सकते हैं साथ ही आप सभी से नुरोदे के हमारे इस ग्यानवर्दग वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब कर लिजे, ताकि इसी प्रकार की ग्यानवर्दग वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके आपको और आपके पूर्य परिवार को साधर जैसी क्रश्न, साधर धर्न्यवार